मप्र कोषालय भोपाल से अत्यावश्यक आदेश, अब AEPS से भुगतान सभी कर्मचारी शिक्षकों का ifmisअपडेट आदेश देखे। क्रमांक व भ को FMIS दो हज़ार बाईस बटा चार सौ पचानवे भोपाल, दिनांक 16 नवंबर 2022। प्रति समस्त आहरण एवं संवितरण अधिकारी, वल्लभ भवन कोषालय भोपाल। विषय यह कोषालय में देयक प्रस्तुत करने के संबंध में। संदर्भ आयुक्त कोष एवं लेखा मध्य प्रदेश द्वारा दिनांक 16 नवंबर 2022 को दिए गए निर्देश। उपरोक्त विषयांतर्गत लेख है आयुक्त कोष एवं लेखा मध्य प्रदेश द्वारा दिनांक 16 नवंबर 2022 को दिए गए निर्देशानुसार FMIS में सॉफ्टवेयर अपडेट के पश्चात नवीन भुगतान प्रणाली से भुगतान करने के लिए दिनांक 19 नवंबर 2022 से नवीन AEPS भुगतान सुविधा शुरू हो जाएगी। SBI AEPS platform पर जाने के दिन यानी 18 नवंबर 2022 को समस्त D D O के बिल क्रिएशन प्रोसेसिंग बंद रहेगी। अतः आप अपने कार्यालय के देयक दिनांक 17 नवंबर 2022 तक आवश्यक रूप से FMIS में रिसीव कर कोषालय को दिनांक 17 नवंबर 2022 को ही फॉरवर्ड करें तथा कोई भी देयक आप अपने लॉगिन में पेंडिंग न रखें। संलग्न उक्त प्रक्रिया की संचालनालय कोष एवं लेखा द्वारा दी गई PPT। प्रदीप ओमकार, वरिष्ठ कोषालय अधिकारी, वल्लभ भवन कोषालय भोपाल। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर सेट कर दे। धन्यवाद।